तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल्स रिव्यू करने वाले हैं Refractory शेप के आईपीओ के बारे में। दोस्तों ये एक एसएमई कैटेगरी का आईपीओ है और ये कंपनी एक यूनिक बिजनेस के अंदर काम करती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कंपनी का डिटेल एनालिसिस करेंगे, की मदद से जानने की कोशिश करेंगे कि कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसा है, कैसे कंपनी यहाँ पे अपना रेवेन्यू जनरेट कर रही है और कैसे यहाँ पे ये लोग काम कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि आज की डेट में इस कंपनी का gmp price क्या चल रहा है, यानी कि मैं मान के चलूँ कि आपको इस कंपनी का एक लोट यहाँ पे मिल जाता है तो उसकी मदद से आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। उसके बाद हम लोग कंपनी की डिटेल जानेंगे, यानी कंपनी का बिजनेस मॉडल यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, कंपनी कैसे काम करती है, कैसे इनका रेवेन्यू पे जनरेट होता है। उसके बाद हम लोग आईपीओ की इंपॉर्टेंट डेट वगैरह के बारे में जानेंगे, जैसे आईपीओ कब ओपन होगा, कब आईपीओ क्लोज होगा, कब आपको अलॉटमेंट मिलेगी। उसके बाद वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा आपको इस आईपीओ के अंदर अप्लाई करना है, आपको वेट करना है और किन टेक्निक का आपको यूज करना है ताकि आप इस आईपीओ से जो है प्रॉफिट बना पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस आईपीओ के बारे में डिटेल्स में सारी जानकारी समझ लेते हैं। तो इस आईपीओ का रिव्यू करने के लिए हम लोग एक वेबसाइट की हेल्प लेने वाले हैं जिसका नाम है Money Mint Idea dot com. जैसे ही आप इस वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा Refractory Shapes, ठीक है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये वाला पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग कंपनी का बिजनेस मॉडल समझे, उसके पहले हम लोग इसका gmp price समझ लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ipo gmp grey market premium में इसके ऊपर क्लिक करूंगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। Then ये वाला पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। पेज को आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए Refractory शेप आपको देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में इसका पांच रुपए जीएमपी चल रहा है और चार हजार क्वांटिटी का हमको एक लोट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आज की डेट में एक एस्टिमेटेड आप प्रॉफिट मान के चले तो आज की डेट में बीस हजार रुपए का यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहा है। अगर सारी चीजें यहाँ पे सही से काम करती है तो ये प्रॉफिट बढ़ भी सकता है। आगे मैं आपको सारी चीजें चेक कराऊंगा कि कंपनी कैसी है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है। तो आप वीडियो पूरा देखिएगा, आपको सारी चीजें अच्छे समझ आएगी। यहाँ पे दोस्तों अगर हम लोग इस कंपनी की जर्नी की बात करें तो ये कंपनी दोस्तों स्टार्ट हुई थी यहाँ पे 1996 को, तो कंपनी काफी ज्यादा पुरानी है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कंपनी के पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस होगा। कंपनी जिस बिजनेस के अंदर काम करती है वो थोड़ा सा यूनिक बिजनेस है और अभी तक मार्केट के अंदर कोई भी इस तरीके की कंपनी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट नहीं है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं भाई कंपनी के बिजनेस के अंदर थोड़ी सी मोनोपोली हमको देखने को मिलती है। जो कंपनी का प्राइमरीली बिजनेस निकल के आता है तो यहाँ पे देखिए the manufacturing of different type bricks. तो ब्रिक्स कई तरीके की होती है, आपने कभी देखा हो तो जो एक ब्रिक्स होती है जो घर बनाने के टाइम यूज होती है, बट ये जो ब्रिक्स आप देख रहे होंगे इस तरीके की जो ब्रिक्स होती है ये स्पेशल कंपनी ऑपरेशंस पर्पस के लिए डिजाइन की जाती है। अभी कौन सी इंडस्ट्री इनका यूज करती है तो यहाँ पे देखिए जो इंडस्ट्री इनका यूज करती है like steel industries, रिफाइनरीज होती है जो पेट्रोकेमिकल के अंदर काम करती है, फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज होती है, उसके आगे पेट्रोकेमिकल्स आती है। इन ब्रिक्स का आपको यूज होते हुए देखने को मिल जाएगा। आगे हम लोग समझेंगे इसके बारे में। इसके पहले हम लोग इसकी और कुछ बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम नीचे आएंगे, देन यहाँ पे हमको देखने को मिल जाता है कंपनी की इंपॉर्टेंट डेट और इशू साइज वगैरह के बारे में। तो यहाँ पे अगर आप इस आईपीओ की डेट देखेंगे तो 6 मई को ये आईपीओ ओपन होने वाला है, देन 9 मई को ये आईपीओ जो है क्लोज हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम लोग आईपीओ के साइज की बात करें तो 18.60 करोड़ का हमको आईपीओ देखने को मिल जाता है। ये पूरा का पूरा यहाँ पे देखिए फ्रेश इशू रखा गया है, ठीक है। तो इसके अंदर कोई भी ऑफर फॉर सेल नहीं है। यहाँ पे अगर हम लोग आईपीओ के साइज की बात करें तो 4000 शेयर एक लॉट के अंदर आपको मिलने वाले हैं। और हम लोग इसके फेस वैल्यू की बात करें तो 10 का फेस वैल्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर हम लोग प्राइस बैंड की बात करें सत्ताईस रुपए से लेके इकतीस रुपए का यहाँ पे प्राइस बैंड रखा गया है। ये कंपनी आपको एनएसई एसएमई के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे अगर हम लोग कोटास की बात करें तो तीनों कैटेगरी के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। तीनों कैटेगरी के लिए यहाँ पे रिजर्व कोटा रखा गया है। यहाँ पे अगर हम लोग रिटेल कैटेगरी के कोटा की बात करें थर्टी फाइव परसेंट है। यहाँ पे अगर हम लोग यूआईबी कोटा की बात करें तो फिफ्टी परसेंट है। देन यहाँ पे हम लोग एनआई कोटा की बात करें तो फिफ्टीन परसेंट हमको देखने को मिल जाता है। तो तीनों कैटेगरी के लिए यहाँ पे रिजर्व है। यहाँ पे हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमको लोड साइज की डिटेल्स मिल जाती है। तो यहाँ पे अगर आप रिटेल कैटेगरी के अंदर अप्लाई करेंगे एक लोट तो इसके अंदर आपको चार हजार शेयर मिल जाएंगे। देन इसके लिए जो कैपिटल आपको पे करनी होगी, यानी आपको अमाउंट जो पे करना होगा वो एक लाख चौबीस हजार रुपये आपको पे करना होगा। आप एच एन आई कैटेगरी के अंदर आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आप दो लोट अप्लाई कर सकते हैं जिसके अंदर आठ हजार शेयर आपको देखने को मिल जाएंगे। देन इसके लिए जो अमाउंट आपको पे करना होगा वो दो लाख अड़तालीस हजार रुपये यहाँ पे आपको पे करना होगा। यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्टिव ऑफ इशू आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि कंपनी जो पैसा उठा रही है इस आईपीओ से, इस पैसे का वो क्या करने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं funding of capital expenditure toward the civil construction requirement for expanding and setup a new manufacturing unit. तो ये लोग जो भी पैसा उठाएंगे इस आईपीओ से उसकी मदद से ये लोग कंस्ट्रक्शंस करेंगे, अपने लिए एक नया प्लांट यहाँ पे डेवलप करेंगे। दूसरे पार्ट के अंदर ये लोग यहाँ पे बताते हैं कि funding of capital expenditure toward purchase of plant machineries and expanding of setup new units. तो इसके लिए हमने यहाँ पे पहले बात कर ली है। तीसरे पॉइंट के अंदर ये लोग बताते हैं कि परचेस ऑफ कमर्शियल व्हीकल, और चौथे पॉइंट के अंदर बताते हैं जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। मैं आपको इन चारों को मिला के एक शॉर्ट कंपेरिजन दे देता हूँ कि एक्चुअली में पैसा लगने कहाँ पे वाला है, ठीक है। तो देखिए जो पहला ये लोग काम करने वाले हैं कि लोग अपने आईपीओ से आने वाले पैसे की मदद से एक यूनिट सेटअप करेंगे, उसके अंदर कुछ मशीनरीज परचेस करेंगे। देन थर्ड पैसे का ये यूज करेंगे अपने लिए कुछ कमर्शियल व्हीकल परचेस करेंगे। फोर्थ पॉइंट की बात करें तो जो जनरल कॉर्पोरेट पर्पस होते हैं, यानी कि जो डेली के छोटे मोटे खर्चे होते हैं, जैसे भाई गाड़ी लिए तो उसके अंदर डीजल भराना, किसी को रेंट देना या किसी को इंजरीज हो जाना तो उसमें पैसा लगाना, तो ये डेली के ऑपरेशंस होते हैं, उसके अंदर कुछ खर्चे होते हैं, उसको यहाँ पे जनरल कॉर्पोरेट पर्पस बोला जाता है। तो उसी के अंदर ये लोग खर्चे यहाँ पे इंक्लूड करते हैं। यहाँ पे हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे हमको इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पे कब आईपीओ ओपन होगा, कब आईपीओ क्लोज होगा, उसकी डेट दी जाती है। यहाँ पे अलॉटमेंट डेट की बात करूँ तो दस मई के दिन ये आपको अलॉटमेंट यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपको अलॉटमेंट नहीं लगता है तो यहाँ पे तेरह मई को आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा, ये आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाएगा। देन अगर आपको अलॉटमेंट मिलता है तो आपके बैंक अकाउंट से पैसा कट जाएगा और 13 मई को आपके डीमेट अकाउंट के अंदर शेयर ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। लिस्टिंग डेट की बात करो तो 14 मई को ये स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हम आते हैं तो यहाँ पे हमें कंपनी का फाइनेंशियल डाटा हमारे सामने आता है। तो यहाँ पे 21, 22, 23 और हाफ क्वार्टर का यहाँ पे हमको डाटा देखने को मिलता था सितंबर 2023 तक का। तो यहाँ पे हम लोग अगर 2021 की बात करें तो इसके अंदर कंपनी ने 21.80 करोड़ का रेवेन्यू किया था। एक्सपेंस देखिए तो 19.68 करोड़ का यहाँ पे एक्सपेंस हुआ था। Then profit की बात करें तो 1.56 करोड़ का यहाँ पे जो है प्रॉफिट जनरेट हुआ था। 2022 के अंदर आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं आप 26.22 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू आया था। Then यहाँ पे एक्सपेंस की बात करें तो 22.84 का यहाँ पे एक्सपेंस आया था। Then यहाँ पे प्रॉफिट आप देखेंगे तो वन टाइम यहाँ पे प्रॉफिट इंक्रीज हो चुका है, यानी कि 2.87 यहाँ पे प्रॉफिट हो चुका है। यहाँ पे 2023 आता है, यहाँ पे कंपनी ने जो रेवेन्यू किया 38.72 करोड़ किया। एक्सपेंस की हम लोग बात करो 36.2 करोड़ किया। Then यहाँ पे अगर आप कंपनी का प्रॉफिट देखेंगे तो 1.92 हमें प्रॉफिट यहाँ पे कम होते देखने को मिल रहा है। सितंबर की बात करें तो यहाँ पे जो इनका रेवेन्यू आता है 19.57 आता है। एक्सपेंस की बात करें तो 16.44 एक्सपेंस आता है। Then profit की बात करें तो प्रॉफिट के अंदर यहाँ पे हमको थोड़ा सा ज्यादा जंप देखने को मिल रहा है, क्योंकि जब भी कोई कंपनी अपना आईपीओ लाती है तो वो यहाँ पे कोशिश करते हैं उनके जितने भी फालतू के खर्च होते हैं उसके अंदर कंपनी करेक्शंस करती है, then एक हेल्दी बैलेंस शीट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करती है। अभी इसका तोड़ आपको कैसे निकालना है वो मैं आगे आपको बताऊंगा। यहाँ पे हम नीचे आते हैं तो हमको कंपनी के पीयर कॉम्पिटिटर मिल जाते हैं, यानी कि जो लोग इस कंपनी के एरिया के अंदर काम कर रहे हैं वो कितना रेवेन्यू बना रहे हैं, उनका फेस वैल्यू कितना है, की मदद से आप इजीली इस कंपनी को कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप सभी का फेस वैल्यू देखेंगे तो सभी का यहाँ पे 10 है। यहाँ पे एसपी रिफैक्टरी लिमिटेड करके हमको एक कंपनी मिल जाती है और दूसरी हमको मिलती है IFGL refractories limited. ठीक है, तो दो इसके कॉम्पिटिटर है। यहाँ पे ईपीएस देखिए, ईपीएस अर्निंग पर शेयर, यानी कि आप कितना पैसा लगाते हैं तो आपका कितना रेवेन्यू जनरेट होता है। तो यहाँ पे अगर रिफैक्ट्री शेप का आप देखेंगे तो 1.21 हमको देखने को मिलता है। एसपी रिफैक्ट्रीज लिमिटेड का आप देखेंगे तो 6.56 देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे IFGL का तो यहाँ पे 16.97 मिलता है। तो इस कंपनी का सबसे अच्छा भी हमें देखने को मिल रहा है। दूसरे के अंदर हम लोग देखेंगे पी रेशियो, तो आप इसका देख सकते हैं 16.31 है, इसका आप देखेंगे तो 41 है और इसका भी पी रेशियो अवेलेबल नहीं है, जैसे आएगा तो आप यहाँ पे आके चेक कर लेंगे। आरओ की बात करें तो 11.49 हमको देखने को मिलता है। एसपी का आप देखेंगे तो 7.13 हमको देखने को मिलता है। Then IFGL का आप देखेंगे तो 10.12 हमको देखने को मिलता है। अगर आप इंडस्ट्री का एवरेज निकालेंगे तो मोटा माटी 10% के समथिंग ये देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे एनएवी हमको देखने को मिल जाता है, ये सारी चीजें आप देख सकते हैं। यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैप हमको देखने को मिल जाता है। ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ बताई जा रही है, तो आप इस वेबसाइट पर के सारी चीजें जो है डिटेल्स में पढ़ सकते हैं। तो अभी तक दोस्तों मुझे लगता है कि इस वीडियो के साथ आप अच्छे से रिलेट कर पा रहे होंगे। अगर आपको वीडियो समझ आ रही तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। जो भी चीजें आपको नहीं समझ आती तो वो भी हमको बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।
अभी दोस्तों हम लोग कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके समझ लेते हैं कि भाई कंपनी के क्लाइंट कौन से हैं और इनके प्रोडक्ट किस तरीके के होते हैं, ताकि आप और अच्छे से रिलेट कर पाए। Then video के लास्ट में आपको अपना ओपिनियन तो देने ही वाला हूँ। Then कुछ ऐसे पॉइंट भी आपको बताऊंगा जिनका अगर आप यूज करेंगे तो किसी भी आईपीओ के अंदर से आप अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे, then इसको एक न्यू टैब के अंदर ओपन करेंगे तो आप कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंपनी कुछ इस तरीके का काम करती है। मेनली जो आप इसको कह सकते हैं भाई इनका जो मेनली वर्क है वो कास्टिंग एरिया के अंदर है और हीटिंग रिलेटेड प्रोडक्ट के अंदर है। तो यहाँ पे अगर आप इनके प्रोडक्ट के बारे में जानना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट का सेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए पर्टिकुलर यहाँ पे पांच एरिया है, तो आपको एक एक करके इनके ऊपर क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको ब्रिक्स देखने को मिल जाएगा कहाँ पे इनका यूज होता है। तो अगर आप डिटेल्स में जानने के लिए इंटरेस्टेड है तो यहाँ पे आके आपको बारी बारी क्लिक करना है। Then product के बारे में डिटेल्स में आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। मेनली मैं आपको इस वेबसाइट पे इसलिए लाया हूँ ताकि आपको पता रहे कि इनके क्लाइंट कौन है। ये जितनी भी कंपनियां हैं अगर आपने किसी का नाम नहीं सुना तो यहाँ पे कुछ नामचीन कंपनियों के बारे में बता देता हूँ, जैसे एचपी का नाम आपने जरूर सुना होगा, ओएनजीसी, इंडियन ऑयल, तो ये सारी कंपनियां इनकी क्लाइंट है। ऑलमोस्ट यहाँ तक आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। अभी हम लोग समझ लेते हैं किसी भी कंपनी में पैसा लगाने से पहले आपको किन चीजों के ऊपर ध्यान रखना होता है। तो मेनली आपको दो चीजों के ऊपर यहाँ पे फोकस करना है। पहला आपको फोकस करना है gmp price के ऊपर, क्योंकि gmp price आएगा तभी तो हमारा पैसा बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस पेज के ऊपर आएंगे तो सभी कंपनियों के gmp price हमको देखने को मिल जाएंगे। Then इसके साथ ही देखिए यहाँ पे Money Mint Idea के ऊपर एक स्पेशल पेज आपको मिल जाएगा आईपीओ Subscription Status का, आपको एक बार इसके ऊपर क्लिक करना है। Then जिस भी कंपनी में आप अप्लाई कर रहे हैं, कंपनी कोई सी भी हो, जब तक इसके आगे आपको ओवर सब्सक्राइब देखने को ना मिले, कोई कितना भी कहता रहे, न्यूज चैनल कुछ भी दिखाते रहे, जब तक ओवर सब्सक्राइब नहीं आए उस कंपनी से आपको हाथ जोड़ लेना है। Then उस कंपनी से कोशिश करना है कि भाई आप दूर रहे, क्योंकि कोई भी आईपीओ जब तक ओवर सब्सक्राइब नहीं होगा यहाँ पे चांसेस कम रहेंगे कि आपको आईपीओ मिले। बट अगर आपको आईपीओ लगता है तो आपका पैसा यहाँ पे डबल होने के चांसेस रहेंगे। ऑलमोस्ट कुछ ऐसे आईपीओ अभी मैंने कुछ टाइम के अंदर देखे हैं जिनके अंदर इन्वेस्टर का दो गुना तक पैसा हुआ है। उन्होंने अगर एक लाख लगाया तो तीन लाख रुपए तक भी उनका पैसा बना है। बट यहाँ पे लकीली आईपीओ लगते हैं, ओवर सब्सक्राइब जो भी आईपीओ होते हैं उनके अंदर चांसेस कम रहते हैं। बट अगर आपका आईपीओ लग जाता है तो आपका यहाँ पे पैसा बन जाएगा। तो किसी की भी बात सुन के आपको डायरेक्टली एसएमई कैटेगरी के अंदर पैसा नहीं डालना है। जब तक ओवर सब्सक्राइब और gmp का अच्छा मोमेंटम ना देखने को मिले, आप कोशिश करें कोई सा भी आईपीओ हो आप उसको अवॉइड करें। अगर दोनों के अंदर आपको डिमांड अच्छी देखने को मिलती है तो आप उसके अंदर बेहिचक अप्लाई करें, आपका पैसा बन जाएगा। चांसेस कम है बट पैसा आपका बनेगा अगर आपको अलॉटमेंट मिलती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा और इस वीडियो के साथ आप अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा एक चैनल रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।